Hello everyone, आज की इस वीडियो में हम skill enhancement course research methodology का Exam Pattern डिस्कस करेंगे। ये जो सब्जेक्ट है दोस्तों, इस सब्जेक्ट का बेसिकली मेन पर्पज़ ये है कि एक पर्टिकुलर डाटा है उसको किस तरीके से कलेक्ट करा जाता है, क्या-क्या सोर्सेस होते हैं उस डाटा को कलेक्ट करने के, फिर डाटा को कलेक्ट करने के बाद उसको एनालाइज किस तरीके से किया जाता है, और एनालाइज करने का उसका पर्पज़ ये होता है कि जो रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम है उसको सॉल्व किस तरीके से करा जाए। जैसे कोई भी प्रॉब्लम है जिसको हमें सॉल्व करना है उसके लिए हमें डाटा की रिक्वायरमेंट है, तो वो डाटा एक्चुअल में किस तरीके से कलेक्ट करा जाता है, उसको फिर एनालाइज किस तरीके से करा जाता है, सो that जो हमारे सामने प्रॉब्लम है उसको रिजॉल्व करा जाए। हर एक तरीके के डाटा कलेक्शन और डाटा क्लीनिंग, यानी कि डाटा के अंदर कुछ चीज़ें हटानी है, उसको क्लीन करना है, वो उसका क्या प्रोसीजर है, और डाटा को किस तरीके से रिप्रेजेंट करना है, ये सब चीज़ें आपको इस सब्जेक्ट के अंदर पढ़नी है। डिस्कस कर लेते हैं। आप किसी किसी डिपार्टमेंट या कॉलेज में ये सब्जेक्ट फोर्थ या किसी किसी में सेमेस्टर फाइव में पढ़ाया जाता है, तो उसमें आप इशू मत क्रिएट करना कि सर ये सेमेस्टर फोर क्यों लिखा है, ठीक है। अच्छा जी, अब इसमें क्या है कि पेपर आप या तो इंग्लिश में करो या हिंदी में करो, ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। और कोई पाँच क्वेश्चंस आपको करने हैं, टोटल इसमें आठ क्वेश्चंस हैं, आठ में से कोई पाँच क्वेश्चंस आपको करने हैं। हर एक क्वेश्चंस इक्वल मार्क्स का है और हर एक क्वेश्चंस को पार्ट्स में डिवाइड किया, किया गया है। पहले क्वेश्चंस के दो पार्ट हैं, पाँच और दस मार्क्स के। पहले पार्ट में ये बोल रहे हैं कि explain the importance and role of research methodology in scientific research. वैज्ञानिक शोध में शोध प्रणाली की भूमिका एवं महत्व का विश्लेषण कीजिए। जो साइंटिफिक रिसर्च होता है उसके अंदर Research Methodology का क्या रोल है और इम्पोर्टेंस क्यों है, क्या है उसकी, वो आपको बताना है। इसके बाद है what difficulties are faced in the selection and formulation of research problem, how would you remove them. एक शोध समस्या के चयन एवं निरूपण, निरूपण में किन समस्याओं का सामना करना पड़ता है, इसे आप कैसे हटाएँगे। आपको अगर किसी रिसर्च प्रॉब्लम का सिलेक्शन करना है या फॉर्मुलेशन करना है तो उसके लिए कौन-कौन सी परेशानियों का सामना करना पड़ता है उसके बारे में आपको बताना है और किस तरीके से आप उनको परेशानियों को हटा सकते हो। क्वेश्चन नंबर टू है, अगेन इसके दो पार्ट हैं, पहला पार्ट दस मार्क्स का है, दूसरा पार्ट पाँच मार्क्स का है। पहले पार्ट में what functions does the literature review perform in a research study. ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है लिटरेचर रिव्यू वाला, इसको नोट डाउन करके रख लीजिए। लिटरेचर रिव्यू आपके स्टडी मटेरियल में होगा, उसको आप थोरोली रीड आउट कर लीजिएगा या फिर किसी दूसरे सोर्स से पढ़ रहे हो यूट्यूब वगैरह से, इसका कॉन्सेप्ट ज़रूर से समझ के जाइएगा। तो इसमें यह है कि एक शोध अध्ययन में साहित्यिक समीक्षा क्या कार्य, कार्य नियुक्ति करता है, लिटरेचर रिव्यू जो है इसका क्या फंक्शन है रिसर्च स्टडी में। इसके बाद है कोई फाइव फैक्टर्स बताओ that affects the reliability of a research process.
एक शोध के साधन की विश्वसनीयता को प्रभावित करने वाले किन्हीं पाँच कारकों का वर्णन करें। क्वेश्चन नंबर थ्री है, इसका ए पार्ट आठ मार्क्स का है। What is the research design? एक अनुसंधान प्रारूप क्या है? How is it different from the study design? ये अध्ययन प्रारूप से किस प्रकार भिन्न है? आपको बताना है रिसर्च डिज़ाइन क्या है और ये किस तरीके से स्टडी डिज़ाइन से अलग है। आठ मार्क्स में। बी पार्ट है what do you understand by stratified sampling, describe the advantages and disadvantages of stratified sampling. एक पॉपुलेशन है, उसके अंदर अलग अलग काइंड्स ऑफ सब पॉपुलेशन हैं, उसको बेसिकली उन पॉपुलेशंस को बेसिकली बोलते हैं, अगर उनका रिसर्च कर रहे हैं उसी को बेसिकली बोलते हैं स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग। तो अगर आप एक पॉपुलेशन में अलग अलग काइंड्स ऑफ पीपल रहते हैं, अलग अलग कैटेगरी के, रेस के, जेंडर के, तो उनकी अगर आपको सैम्पलिंग करनी है तो उसी को ये स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग बोलते हैं। इसके आपको एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस भी बताने हैं सात मार्क्स में। तो कोई, कोई भी क्वेश्चन ऐसा आ रहा है जिसमें सात मार्क्स में या दस मार्क्स में, तो उसमें ऐसा नहीं है कि आपको पेजेस भरने हैं, इसमें आप कोई कहानियाँ नहीं लिख सकते हो। इकोनॉमिक्स का पेपर है, जो एग्जैक्ट चीज़ पूछी जा रही है वही लिखोगे। समटाइम क्या होता है कि पेपर जैसे क्वेश्चन दस मार्क्स का है, आप सोचोगे तीन चार पेजेस लिखूँ, नहीं जी, अगर वो पेपर, अगर वो आंसर दो पेजेस में ख़त्म हो रहा है तो इनफ। उसके बाद फोर्थ क्वेश्चन है, give any three points of distinction between qualitative approach and quantitative approach of research. भाई ये दोनों अप्रोच ज़रूर से याद करके जाना, ये आने ही आने हैं। शोध के परिमाणात्मक दृष्टिकोण तथा गुणात्मक दृष्टिकोण के बीच कोई तीन बिंदुओं की व्याख्या कीजिए। तीन डिफरेंस बताने हैं आपको, ये क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव अप्रोच जो है रिसर्च का, पाँच मार्क्स का जस्ट। देखिए तीन डिफरेंस बताने, जनरली अगर छः मार्क्स का पूछते तो समझ में आता है, लेकिन पाँच मार्क्स में पूछा है तो ऐसा नहीं है कि आपको एक्सप्लेन करते रहना पूरा डिटेल में, जस्ट तीन डिफरेंस बता दो, दैट्स इट. इसके बाद है there are many ethical issues to consider in relation to the participants in research activity, discuss any three such ethical consideration. जब रिसर्च एक्टिविटी होती है तो कुछ एथिकल फैक्टर्स भी होते हैं जो ध्यान में रखने चाहिए उन लोगों को जो रिसर्च एक्टिविटी में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। ऐसे किन्हीं तीन एथिक कंसिडरेशन को आपको डिस्कस करना है दस मार्क्स में। फिफ्थ क्वेश्चन है, what consideration would you keep in mind when constructing questionnaire. जब प्रश्नावली बनाते हैं तो आपने मन में क्या विचार रखते हैं। क्वेश्चनार अगर आप बनाते हो रिसर्च वर्क के लिए, एक इंटरव्यू होता है, क्वेश्चनार होता है, तो उसमें आप कौन कौन सी कंसिडरेशन अपने दिमाग में रखोगे वो आपको बताना है आठ मार्क्स में। बी पार्ट है इसका, describe the main steps of the interview method. साक्षात्कार विधि के मुख्य कदमों की व्याख्या कीजिए। जो इंटरव्यू मेथड होता है डेटा कलेक्शन का, बेसिकली ये सब डेटा कलेक्शन के मेथड हैं, ये क्वेश्चनार या इंटरव्यू। तो इस मेथड के अंदर जो स्टेप्स रहते हैं वो आपको डिस्कस डिस्क्राइब करने हैं सेवन मार्क्स में। सिक्स्थ क्वेश्चन है explain the difference method of data collection with suitable example. अलग अलग मेथड होते हैं, उदाहरण होते हैं ये आंकड़ा संग्रह के, उसके आपको, उसके बारे में आपको बताना है एग्जाम्पल के साथ। ए क्वेश्चन है सिक्स्थ का जो कि एट मार्क्स का है। बी पार्ट है सिक्स्थ का, discuss different type of research. अलग अलग टाइप्स होते हैं रिसर्च के, वो आपको डिस्कस करने हैं शोध के। सेवन क्वेश्चन है, इसके अगेन दो पार्ट हैं। पहला है भाई आपको स्टैटिस्टिकल एनालिसिस का रोल बताना है रिसर्च प्रोसेस के अंदर, स्टैटिस्टिकल एनालिसिस का। बी पार्ट है आपको ब्रीफ में बताना है लेआउट रिसर्च रिपोर्ट का, जिसके अंदर आप सारे जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो कवर करोगे। जो रिसर्च रिपोर्ट बनाई जाती है ना, सारा रिसर्च वर्क कंप्लीट हो जाता है, उसके बाद रिसर्च रिपोर्ट बनाई जाती है कि हमने तो डेटा कलेक्ट करा, उसके बेसिस पर हमने क्या रिपोर्ट बनाई है। तो सारे जो लेआउट होते हैं उसके, यानी कि क्या क्या चीज़ें आनी चाहिए रिसर्च रिपोर्ट के अंदर, वो आपको बताना है। जितने भी रिलेवेंट पॉइंट्स होने चाहिए वो आपको सारे बताने कि ये पॉइंट्स उसके अंदर होने चाहिए। फिर लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, किन्हीं दो पर आपको शॉर्ट नोट लिखना है, seven point five marks each, total चार हैं। इसमें है characteristics of a good research report, एक अच्छी रिसर्च रिपोर्ट है उसकी क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। फिर है आपका bibliography and its importance in context of research report, जो बिब्लियोग्राफी होती है उसके बारे में लिखना है और उसकी इम्पोर्टेंस क्या है रिसर्च रिपोर्ट में। फिर आपका null hypothesis and alternative hypothesis, hypothesis वाला क्वेश्चन आएगा, ये शॉर्ट नोट में ही इसके मोस्टली चांसेस होते हैं आने के। फिर आपका dependent and independent variable with example, उदाहरण के साथ स्वतंत्र एंड आधारित चर के बारे में आपको बताना है। ठीक है जी, तो इस तरीके से टोटल आठ क्वेश्चंस हो गए। मैं, मैंने सिर्फ Exam Pattern डिस्कस करा, लेकिन इसमें से कुछ क्वेश्चन ज़रूर से आपके आ सकते हैं। तो मुझे लगता है क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव अप्रोच, ये अप्रोच वाला रिसर्च प्रपोजल वाला क्वेश्चन ज़रूर से आना ही है। और ऊपर जाके देखते हैं थोड़ा सा और इंटरव्यू या फिर आपका क्वेश्चन वाला, इन दोनों में से कोई ना कोई तो क्वेश्चन आएगा ही आएगा। एथिक्स वाला क्वेश्चन भी ज़रूर से आएगा भाई, एथिक्स क्या होनी चाहिए रिसर्च, किसी रिसर्च एक्टिविटी को कंप्लीट करने में आपको कौन-कौन से एथिक्स कंसिडर करने चाहिए, वो सब चीज़ें तो आनी ही हैं। ठीक है जी, तो यही सब है इस क्वेश्चन पेपर में। लिटरेचर रिव्यू अगेन ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है लिटरेचर रिव्यू का, ये भी आप लोग करके जाइएगा। ठीक है, तो यही सब था दोस्तों Research Methodology के Exam Pattern में। I hope ये वीडियो आपको यूज़फुल लगी हो, तो वीडियो को शेयर करिएगा। Thank you.